जाक्रंदासवा का मौसनसतर एक दिन पहले ही समाप्थ हो गया विदासवा धक्षर रविद्रात महतो ने कहा कि विपक्षर सत्र के सज्चालन में सईयोग नहीं कर रहा है दररसल कई विश्यों को लेकर विपक्षर सदन के अंदर हंगामा करता रहा 22 तोरानिय स्पीकर ने 4 भाज़पा विधायकों को निलंबीत भी कर दिया हलाखि बाद में विधायकों को वापस सदन में बुला भी लिया गया इस्पीकर की माने तो सदन के अंदर विपक्ष का चरण मर्यादित नहीं रहा सदन में एक दल का मान्या सदेश्टों का जो ब्यभार ता यह आप लोग भी देखे होंगे और उस ब्यभार से आहत होकर के हम भी मान्या चार सदेश्टों को निलंबित करना पड़ा और निलंबन वापस भी मैंने जिस अबदी के लिए निलंबित किया था उस अबदी से पुर भी उनका निलंबन वापस भी किया निलंबन वापस लेने के समय में मेरा उमीद था कि हो सकता है कि अब सदन का काम सुचारो रूप से चलेगा लेकिन जैसे ही हम लोग सदन में प्रवेश किया हमें लगा कि सदन के मान्य सदश्चों का बेवार में कोई परिवेशन नहीं हुआ है और जो सदन का सरूप जो है जनमानस में सदन का जो सरूप जा रहा है देख के अंदर देश के बाहर जो भी लोग तमाम लोग जो चीज परिवेशन करते हैं उसको देखते हैं तो हमको लगता है कि लोगों के मन में निच्चित रुप से एक बात आता होगा कि इस सदन हाष्सासपद बनते जा रहा है ये सदन हाष्सासपद बने यह मैं नहीं चाहता हुआ आपने देखा होगा एक नई मेंबर माननिया शिल्पी नहा तिर्की जी सदन के अंदर में आई और जिस दिन उनका मैडन स्पीच था और मैडन स्पीच के अंदर में उन्होंने अपना जो अनुभव सेयर किया हम तमाम माननिया सदेश्च को उनके स्पीच के और उनके संदेश को आत में सत करना होगा कि मुझे सदन का कारभाई देखने के बाद एक सद का इस्तेमाल किये जो मैं नहीं कहना चाहता हूँ हमको बहुत ही खराप लगा तो इसलिए निरंतर सदन का कारज क्रम को हलका कर देना सदन को हश्चास को बना देना हम उचित नहीं समझना है इसलिए आहत मन से बूखी मन से सदन को एक दिन पूर्व ही साइंड आई करने का निल में मुझे मजबूर होकर पिलेना पड़ा किंग्स ओर्गेंडिक टोमेटो केचप धनबात के किसानों द्वारा जैविक विधिस उत्पादि टमाटर का बिल्कुल शुद्ध उत्पाद है टमाटर की खेती भी क्रिशी विशेशक्यों की देखरेक में बिना किसी हानिकार कीट नाशक के प्रयोग से की जाती है कोपल किसानों के सम्रिधिक के साथ रखती है लोगों की सिहत का भी खयाल तभी तो कोपल कहता है आप रखें किसानों का खयाल और वो रखेंगे आप की सिहत का खयाल किंग्स ओर्गेनिक केचप शुद्ध खाओ स्वस्थ रहो